हेलो स्टूडेंट्स, हम अपना लेक्चर अभी शुरू करते हैं और इस वीडियो में हम बात करेंगे डिफरेंट टाइप के हैबिटेट्स की। हैबिटेट्स होते हैं आवास, आवास जिसपे जिसमें एनिमल्स या लिविंग थिंग्स क्या करते हैं, अपना घर बनाते हैं और रहते हैं। The place where organism live is called habitat. जहाँ पर जीव रहते हैं उसे हैबिटेट कहा जाता है, यानी एक घर होता है वो। Habitat means a dwelling place. Dwelling place मतलब रहने की जगह। The habitat provide food, water, air, shelter and other needs to organism. Habitat जीवों को हवा, पानी, शेल्टर यानी सुरक्षा और रहने की जगह सब कुछ प्रोवाइड कराता है। Several kind of plants and animals live in same habitat. बहुत तरह के जीव एक ही हैबिटेट में रह सकते हैं। The plants and animals that live on lands are said to live in terrestrial habitat. वे जीव या वो पौधे जो ज़मीन पर रहते हैं या पाए जाते हैं, उनके लिए हम कहेंगे उनका हैबिटेट कैसा है, टेरेस्ट्रियल हैबिटेट है। Some example of terrestrial habitats are forest, grasslands, deserts, coastal and mountain region. जिनमें से कुछ हैबिटेट्स हैं हमारे हमारे पास, जैसे फॉरेस्ट जंगल हो गए, ग्रासलैंड घास के मैदान हो गए, डेजर्ट्स मतलब रेगिस्तान हो गए, कोस्टल तटीय क्षेत्र हो सकते हैं, एंड माउंटेन रीजन और पहाड़ी जगह। On the other hand the habitats of plants and plants and animals that live in water are called aquatic habitats. और अगर हम दूसरी तरफ बात करें, वो जीव या वो पौधे जो पानी में रहते हैं, पानी में पाए जाते हैं, उनके लिए जो हैबिटेट होगा वो एक्वेटिक हैबिटेट होगा, जलीय क्षेत्र। Lakes, rivers and oceans are some examples of aquatic habitats. झीलें, नदियाँ, सागर ये कुछ उदाहरण हैं जो एक्वेटिक हैबिटेट्स कहलाएंगे। There are large variations among terrestrial habitats like forest, grassland, deserts, coastal and mountain region. यहाँ पर अलग-अलग तरह से ये वैरायटीज पाई जा सकती है, जैसे डेजर्ट्स में भी ये चीज़ें हो सकती हैं और कोस्टल तटीय क्षेत्रों में भी ये हो सकती हैं, ग्रासलैंड में भी नदियाँ मिल सकती हैं और माउंटेन रीजन में भी कोई झील मिल सकती है, और ये अलग-अलग पार्ट्स में लोकेटेड होती हैं। The organism, both plants and animal living in a habitats are its biotic component. वे जीव जो किसी भी हैबिटेट में पाए जाते हैं उन्हें हम बायोटिक या फिर जीवित उसका पार्ट कहेंगे। The non living things such as rocks, soil, air, water in the habitat constitute its abiotic component.
और जो जीवित नहीं होते, जैसे पत्थर हो गए, मिट्टी हो गई, हवा, पानी, ये सारे के सारे क्या कहलाएँगे? अजीवित पार्ट कहलाएँगे हैबिटेट का। Are sunlight and heat biotic और एबायोटिक कंपोनेंट। तो हमें पता है सनलाइट जीवित नहीं होती तो ये एबायोटिक होगा। हीट भी क्या होती है? एबायोटिक होती है। We know that some plants grow from seeds. हमें पता है कुछ प्लांट सीड्स से जो है पैदा होते हैं और अपना ग्रोथ सीड से शुरुआत करते हैं। Let us look at some abiotic factor and their effect on seeds as they grow into young plants. तो हमें पता है ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड होंगे, बायोटिक और एबायोटिक एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, इसीलिए हम कहेंगे कि एबायोटिक कंडीशंस की हेल्प से बायोटिक बनाया जा सकता है। मतलब सूर्य के प्रकाश की हेल्प से खाना बनाएँगे प्लांट्स, जो कि सूर्य के प्रकाश से जो खाना बनेगा वो एबायोटिक होता है, लेकिन प्लांट जो होंगे वो बायोटिक होते हैं। अब एक्टिविटी करते हैं हम एक। एक्टिविटी में आपको क्या करना है, कोई भी दाल ले लेनी है, <clears throat> जैसे मूंग दाल हो सकती है, चना दाल हो सकती है, कंप्लीट दाल, मतलब वो टूटी हुई ना हो, और उससे हम क्या बनाएँगे, अंकुरित करेंगे उनको और देखेंगे कि लाइट का उस पर क्या असर पड़ता है, वाटर का उस पर क्या असर पड़ता है, मिट्टी का उस पर क्या असर पड़ता है, इन चीज़ों की यहाँ पर देखेंगे। We made sprouts from moong and chana seeds. मूंग और चने के बीजों से हम स्प्राउट्स बनाते हैं बहुत बार। When the seed turns into a sprout, it is said to have germinated. और जब बीज से स्प्राउट्स बनते हैं तो हम कहेंगे कि वो अंकुरित हो गए हैं। हमें पता है दालें क्या हो जाती हैं, अंकुरित हो जाती है भिगोने से, तो वो अंकुरित हो जाती हैं। This is the beginning of life of a new plant. और ये एक प्लांट के नए जीवन की शुरुआत होती है। Collect some dry moong seeds. आपने कुछ बीज इकट्ठे करने हैं मूंग के। Keep twenty and thirty, twenty thirty seeds aside. आपने क्या करना है, बीस या तीस बीज अलग निकाल लेने हैं और बाकियों को क्या कर देना है, आ, एक तरफ रख देना है। और जो बीस या पच्चीस आपने सीड्स लिए थे उनको क्या करना, आपने भिगो देना है पानी में पूरे एक दिन के लिए। Divide the soaked seed into four parts. अब जो आपने बीज भिगोए थे अगले दिन उनको चार पार्ट्स में डिवाइड कर दीजिए। Keep one part completely submerged in water for three और फोर डेज। उनमें से तीन या चार बीजों को आप पूरी तरह से पानी में भीगे रहने दें।
तीन या चार दिनों के लिए, जो एक पार्ट आपने लिया है चार में से। Do not disturb the dry seeds and those submerged in water. जो पानी में आपने भिगोए हैं उन्हें बाहर ना निकालें, उन्हें डिस्टर्ब ना करें। Keep one part of soaked seed, यानी जो पानी में शुरुआत में भिगोए थे आपने, उनमें से कुछ बीजों को आप धूप में रख दें। And another in a completely dark room, और जो उसमें से कुछ रह गए हैं उनको अंधेरे में रख दें। यानी आपने करना क्या है, बीस या पच्चीस बीज लेने हैं, उनको पानी में भिगोना है एक दिन के लिए, और फिर जब वो उनको एक दिन के बाद आपने उनको निकालना है टेबल पे, उसके चार पार्ट बनाने हैं और चार में से एक पार्ट को आपने फिर से पानी में क्या कर देना है, रख देना है तीन चार दिनों के लिए, और एक पार्ट को आपने धूप में रख देना है और एक को आपने छाँव में रख देना है, अंधेरे में रख देना है बिल्कुल, जैसे किसी कपबोर्ड में रख सकते हो या फिर रेफ्रिजरेटर में रख सकते हो। Keep the last part in very cold surrounding, यानी रेफ्रिजरेटर में रख देना है आपने जो फोर्थ पार्ट है। से ए इन ए रेफ्रिजरेटर और विद आइस अराउंड देम, या फिर आप बर्फ़ में भी रख सकते हो उसको। और उसके बाद आपने इन सीड्स को चेक करना है तो आप पाएंगे कि सभी के सभी क्या हो चुके हैं, जर्मिनेट हो चुके हैं। तो यहाँ पर हमने क्या देखा, हमने देखा कि जो भीगे हुए बीज हैं, चाहे उन्हें हम बर्फ़ में रख दें, चाहे धूप में रख दें, चाहे छायों में रख दें, चाहे पानी में रख दें, वो जर्मिनेट हो जाते हैं। तो abiotic factor like air, water, light and heat are important for the growth of plant. ये इंपॉर्टेंट ज़रूर होते हैं, लेकिन इनके बगैर भी जीवन संभव है। Living organism इनके बगैर भी क्या हो जाते हैं, अपने आप को डेवलप कर लेते हैं। We find that organisms exist in very cold as well as very hot climates. तो हमने देखा कि रेफ्रिजरेटर वाले बीज भी क्या हो चुके हैं, अंकुरित हो चुके हैं। जो आपने धूप में रखे थे वो भी अंकुरित हो चुके हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो एबायोटिक फैक्टर थे, हवा, पानी, धूप, ये सिर्फ ग्रोथ में हेल्प करते हैं। जब वो बीज अंकुरित हो गया है तो उसे आगे बढ़ने में मदद करते हैं, लेकिन अंकुरित होने के लिए इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती। ओके, तो ऐसा कैसे कर पाते हैं ये जीव, ये तो यहाँ पर हम बोलेंगे adaptation is the method by which organism get well adjusted to the climate. Adaptation होता है अनुकूलन, अपने आसपास के अनुसार ढल जाना। तो इसके अनुसार जो है बीजें जो है ढल जाते हैं आसपास के क्लाइमेट में। Adaptation does not take place in a short time. Adaptation मतलब अनुकूलन, किसी भी जगह में रहने की जो प्रोसेस होती है वो इतनी छोटी नहीं होती। Because the abiotic factor of a region also change very slowly, क्योंकि आसपास के जो फैक्टर है वो भी धीरे धीरे क्या करते हैं, बदलते हैं।
And only the adapted one survive. और जो जीव अपने आप को क्लाइमेट्स के अकॉर्डिंग चेंज कर लेते हैं, आसपास के क्लाइमेट्स के अकॉर्डिंग, वही जीवित रहते हैं, बाकी क्या होते हैं, मारे जाते हैं। तो जो जीव अपने आसपास के अकॉर्डिंग अपने को बदल लेता है वो ग्रोथ कर जाता है। This results in a wide variety of organism in the different habitats. तो अलग-अलग हैबिटेट्स में अलग-अलग तरह के जीव हैं जो क्या कर चुके हैं, अपने आप को बैलेंस कर चुके हैं। Let us look at some habitats. और अब हम कुछ हैबिटेट्स के बारे में यहाँ पे पढ़ते हैं। जैसे यहाँ पर डायग्राम आप देख सकते हो डेजर्ट का लिया गया है। जब भी आप किसी डेजर्ट में जाओ तो आप ध्यान से देखना, वहाँ पर कुछ एनिमल्स आपको मिलेंगे। For example these are deserts animal like rats and snake which do not have long legs, जिनके पास बड़ी टांगे नहीं होती, that a camel has, जो कि कैमल के पास होती है। To stay away from the intense heat, गर्मी से बचने के लिए वो क्या करते हैं, during the day they stay in burrow deep in sand, वो रेत के नीचे क्या रहे हैं, पड़े रहते हैं गहरे में। These animal come out only during the night, जो सिर्फ रात में बाहर निकलते हैं। When it is cooler, जो ठंडा हो जाता है मौसम जब। Show some typical plant that grow in desert. तो आपने बहुत सारे ऐसे डेजर्ट में प्लांट देखे होंगे जो डेजर्ट्स में ही पाए जाते हैं, उनके अलावा नहीं पाए जाते। क्यों? क्योंकि वो अपने आप को रेगिस्तान के अकॉर्डिंग ढाल चुके हैं। अब आपने क्या करना है, दो प्लांट्स लेके आने हैं। Bring a potted cactus and a leafy plant to the classroom. एक तो आपने कैक्टस लेके आना है और एक आपने रखना है सिंपल पौधा जो आसपास आपका मिल जाए। दोनों पौधों को क्लास में ले आए, क्लासरूम में। Tie polythene bags to some part of two plants. उनके जो पत्ते आपको दिखाई दे रहे हैं उनके चारों तरफ एक एक पॉलीथीन को है बाँध देना आपने, और तब नोट करना है ट्रांसपायरेशन को, मतलब जो पत्तों में से पानी एनवायरनमेंट में चला जाता है उसको नोट करना है। तो बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है, आपने एक पत्ते के चारों तरफ पॉलीथीन बाँध देना है। अब पत्ते में से जो है वाटर वेपर आएँगे और वो पॉलीथीन पर इकट्ठे होते चले जाएँगे। तो हम यहाँ पर क्या नोटिस करते हैं, हम नोटिस करते हैं कि वो प्लांट जो बहुत ज़्यादा पत्तेदार है, यानी कि आसपास का कोई भी है, उसमें जो पानी है पॉलीथीन में वो ज़्यादा है और कैक्टस वाले पॉलीथीन में क्या है, पानी कम है। यहाँ से क्या चीज़ क्लियर होती है, यहाँ से क्लियर होता है कि जो कैक्टस है उसने ट्रांसपायरेशन कम की है, मतलब अपने पत्तों से पानी को बाहर कम निकाला है।
यहाँ से पता चल जाता है कि वो पानी का लॉस नहीं करते और वही पानी फिर वो उनके फूड बनाने में काम आता है। तो इस तरह से हमने देखा desert plants lose very little water through transpiration. Deserts के जो प्लांट होते हैं वो बहुत कम पानी का लॉस करते हैं। The leaves in desert plant are either absent, जो पत्ते होते हैं इन इस तरह के एरिया में पौधों के, या तो वो होते ही नहीं हैं या फिर बहुत छोटे होते हैं। आपने देखा होगा कैक्टस के छोटे-छोटे पत्ते होते हैं और जो बड़े पत्ते हमें दिखाई देते हैं जैसे नागफनी में, वो एक्चुअली पत्ते नहीं होते, वो तना होता है उसका, स्टेम का पार्ट रहते हैं वो। तो हम यहाँ पर नोटिस कर चुके हैं कि जो फोटोसिंथेसिस होती है वो स्टेम्स में होगी इनके। तो इस तरह से हमने देखा डेजर्ट्स में जो प्लांट होते हैं वो बहुत कम पानी का लॉस करते हैं और अपने आप को ग्रो करते रहते हैं। कल हम बात करेंगे माउंटेन रीजन की। ओके, वहाँ पर कैसे जीव रहते हैं और कैसे वो अपने आप को ग्रो करते हैं। Okay, all the best.